Hey guys, Neeraj and you watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का Qtricks 2.0 के इस यूट्यूब चैनल पे। तो होपफुली क्लासेस आपको अच्छी लग रही होंगी, जो लोग रेगुलर देख रहे हैं होपफुली आपको क्लासेस अच्छी लग रही होंगी। तो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है तो। Uttarakhand deled 2024 का नोटिफिकेशन आने के बाद सारे सब्जेक्ट आपको free of cost Qtricks 2.0 पे पढ़ाए जाएंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो आज की जो क्लास है, आज की क्लास में केवल चार ही क्वेश्चन मैं लेने वाला हूँ। अच्छे क्वेश्चंस हैं, थोड़ा सा छोटी क्लास इसलिए रहेगी क्योंकि थोड़ी सा व्यस्तता चल रही है, समय कम है थोड़ा सा इन दिनों, तो इसीलिए थोड़ा समय निकाल के क्लासेस में रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए अपलोड कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो जो आज का पहला क्वेश्चन है वो है, किसी गांव में पुरुष, महिला और बच्चों की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात चार अनुपात तीन है। यदि साठ प्रतिशत पुरुष, चालीस प्रतिशत महिला और अस्सी प्रतिशत बच्चे साक्षर हैं तो निरक्षरों का प्रतिशत क्या है? अब ना इसमें ये क्वेश्चन जहाँ तक मुझे याद है कल भी यही सेम क्वेश्चन था, तो ये बाय मिस्टेक जो है कल वाला क्वेश्चन इसमें रिपीट हो गया, तो मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूँ क्योंकि ये सेम क्वेश्चन है, तो मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूँ। क्या चेंज कर रहा हूँ मैं, ध्यान से देखिएगा। तो अगर आपको यही सेम क्वेश्चन करना है तो कल वाली क्लास में यही सेम क्वेश्चन था, तो आ, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे निरक्षरों की जगह साक्षरों का प्रतिशत निकालेंगे, ठीक है। तो आपको रिवाइज हो जाएगा। साक्षरों का प्रतिशत निकालेंगे कि टोटल जो है साक्षरों का प्रतिशत कितना है। अब जब कोई चीज़ें अनुपात में दी हुई होती हैं तो ये अंडरस्टूड होता है कि अगर अनुपात में चीज़ें दी हुई हैं तो हम लोग जैसे यहाँ पे five ratio four ratio three दिया हुआ है तो हम five x four x three x मान लेते हैं, ठीक है। यानी यहाँ पे आपको पुरुष की बात की गई यानी मेल, महिलाओं की बात की गई यानी फीमेल, और बच्चों की बात की गई है यानी चिल्ड्रन, ठीक है। तो अब यानी मेल क्या मानोगे आप फाइव एक्स, महिला क्या मानोगे फोर एक्स, और बच्चे क्या मानोगे थ्री एक्स, ठीक है। लेकिन हम क्या करेंगे, हम एक्स एज्यूम नहीं करेंगे, हम एक्स की एक वैल्यू एज्यूम कर लेते हैं, यानी मेल मान लेते हैं फाइव हंड्रेड, फीमेल मान लेते हैं फोर हंड्रेड, यानी एक्स की वैल्यू हमने हंड्रेड एज्यूम कर ली और ये थ्री हंड्रेड। कल भी ये क्वेश्चन था, इसीलिए हमने निरक्षर की जगह साक्षर कर दिया है। तो अब यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है कि टोटल साक्षरों का प्रतिशत आपको दे रखा है कि पाँच सौ में से साठ प्रतिशत जो पुरुष हैं वो साक्षर हैं, तो फाइव हंड्रेड में से सिक्सटी परसेंट साक्षर हैं, तो फाइव हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट आप निकालेंगे तो सिंपल सी बात है थ्री हंड्रेड आएगा। कैसे निकाला हमने बेट, हमने निकाला five hundred into three hundred, sorry sixty percent ना, सिक्सटी अपॉन हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट गया, सिक्स फाइव थर्टी, यानी हो गया आपका थ्री हंड्रेड, ठीक है। उसी तरीके से फोर्टी परसेंट निकालेंगे महिला का, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यानी आ जाएगा आपका एक सौ साठ, ठीक है। एट्टी परसेंट निकालेंगे बच्चों का, यानी एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी टू फोर्टी आ जाएगा। यानी टोटल साक्षरों की संख्या कितनी है यहाँ पर, जीरो।
छः और चार दस, कैरी वन, तीन दो पाँच और एक छः और एक सात, सेवन हंड्रेड। कितना हो गया? सेवन हंड्रेड आपका टोटल साक्षरों की संख्या हो गई। ठीक है, तो टोटल साक्षर जो है सेवन हंड्रेड है, लेकिन टोटल संख्या कितनी है ये हमें यहाँ से मिलेगी। हम इन सबको जोड़ेंगे, पाँच चार चार नौ और तीन बारह सौ, ट्वेल्व हंड्रेड। तो twelve hundred is total number of person including female, male and children, and seven hundred is literate person, यानी साक्षरों की संख्या। तो आपसे पूछा गया है कि साक्षर का कितना प्रतिशत है। हालांकि इसमें से ऑप्शन मैच नहीं करेगा क्योंकि क्वेश्चन ये सेम टू सेम कल था, तो मैंने क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज कर दिया। तो बेसिकली आपको निकालना है कि सेवन हंड्रेड ट्वेल्व हंड्रेड का कितना परसेंट है, यानी seven hundred upon twelve hundred into hundred. दो जीरो से दो जीरो कटे, आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे सेवन हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व परसेंट। ठीक है, तो आगे मैं इसको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑप्शन मैच तो करेगा नहीं, क्योंकि हमने क्वेश्चन को चेंज किया हुआ है। तो होपफुली आपको मेथड समझ में आएगा कि कैसे क्वेश्चन को करना होता है। ठीक है, चलिए जी बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो आज का अगला क्वेश्चन हमारा है वो है, एक चुनाव में दो प्रत्याशी थे। चुनाव वाले क्वेश्चन अक्सर पूछे जा रहे हैं। दो प्रत्याशी थे, एक प्रत्याशी ने 43.5% मत प्राप्त किए और 3744 मतों से पराजित हो गया। विजयी प्रत्याशी ने कितने मत प्राप्त किए? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। हम ये अज्यूम करके चलेंगे विजय प्रत्याशी ने कितने मत प्राप्त किए। हम ये मान के चलते हैं कि टोटल मतों की संख्या थी हंड्रेड परसेंट। कितनी थी? हंड्रेड परसेंट। अब इसमें से जो हारा है उसको मिला है 43.5%। ठीक है, तो जो जीता होगा उसको कितना मिला होगा, उसमें से हंड्रेड में से आप 43.5 माइनस करोगे तो हंड्रेड में से आपको 43.5 माइनस करना है, पॉइंट जीरो। ठीक है, तो यहाँ से आप कैरी करेंगे यहाँ से, तो ये हो जाएगा आपका टेन में से फाइव गया, यहाँ पे आ जाएगा फाइव, नाइन में से थ्री गया आपका आ जाएगा सिक्स, और ठीक है, तो यहाँ पे भी नाइन बचेगा आपका, नाइन में से फोर आ जाएगा आपका फाइव। ठीक, तो जाएगा fifty six point five percent, fifty six point five percent आपका यहाँ पे आ जाएगा। यानी छप्पन दशमलव पाँच प्रतिशत मत जो है किसको मिले हैं, दूसरे को मिले हैं। ठीक है, जो जीता है। ठीक, अब हमें क्या करना है, हमें बताया गया है कि वो तीन हजार सात सौ चवालीस मतों से पराजित हुआ है, हारा है, यानी इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, थ्री सेवन फोर फोर है। अब इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए, फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव की वैल्यू निकाल लीजिए। तो कहीं मेरे पीछे तो नहीं आ रहा है, हाँ, आ रहा है, तो मैं यहाँ पे कर दूँ, फाइव में से फाइव गया जीरो, सिक्स में से थ्री गया थ्री, फाइव में से फोर गया वन, तो ये आ जाएगा आपका थर्टीन परसेंट। ठीक है, इसका जो डिफरेंस है वो थर्टीन परसेंट का डिफरेंस है। इसका क्या मतलब है कि थर्टीन परसेंट की जो वैल्यू है वो है थ्री सेवन फोर फोर। देखो इलेक्शन वाले क्वेश्चन आपको अगर करने हैं तो आपको पहले Percentage अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे पहले जो आपको Playlist का लिंक मिलेगा वो Percentage का मिलेगा, उसको ध्यान से पढ़िए, आप maths आपको बहुत ईजी लगने लगेगी। ठीक है, तो थर्टीन परसेंट की वैल्यू ये हो गई। आपको क्या निकालना है कि विजयी प्रत्याशी को कितने मत मिले, तो विजयी का Percentage कितना है, फिफ्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है, यानी थर्टीन परसेंट की वैल्यू अगर थ्री सेवन फोर फोर है तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, three seven four four upon thirteen. तो फिफ्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, Three seven four four upon thirteen into fifty six point five. ठीक हो गया, इतना क्लियर है। अब इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, थर्टीन से ऊपर ही मेरे हिसाब से पूरा पूरा कट जाना चाहिए। तो थर्टीन से अगर हम डिवाइड करें इसको, इसको पहले मैं रेज कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। थर्टीन से इसको पूरा पूरा डिवाइड कर देते हैं, तो थ्री सेवन फोर फोर को हम थर्टीन से डिवाइड करेंगे, मेरे मुझे लगता है कि डिवाइड हो जाना चाहिए, ठीक है। तो थर्टीन टू आपका होता है ट्वेंटी सिक्स, यहाँ आ गया वन, यहाँ पे भी आ गया वन, यहाँ पे आ गया फोर, ठीक है। फिर आपका थर्टीन एट ज़ा होता है वन जीरो फोर, तो यहाँ पे आ गया जीरो और यहाँ पे आ गया वन और यहाँ पे आ गया फोर, तो थर्टीन एट ज़ा, ठीक है। तो कितना आ गया two eighty eight into fifty six point five, ठीक है, two eighty eight into fifty six point five, यानी जो हमारा आंसर होगा वो होगा दो सौ अट्ठासी गुणा छप्पन दशमलव पाँच हम करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब इतना तो आप कर सकते हो, है ना। अगर इसमें किसी को कंफ्यूजन है तो कल भी मैंने एक इलेक्शन वाला क्वेश्चन कराया था, वो इससे आसान था, क्योंकि देखो हर एक क्वेश्चन का एक टाइप होता है। जब हम ईजी लेवल से शुरुआत करते हैं तभी हम थोड़ा सा टफ लेवल को इजीली समझ सकते हैं। अगर इस क्लास में कोई पहली बार आया हुआ है तो ये जो क्वेश्चन है, हो सकता है आपको इस क्वेश्चन को समझने में दिक्कत हुई हो, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे Percentage का Playlist ऑलरेडी बना हुआ है, उसको जरा ध्यान से चार पांच क्लासेस होंगी उनको एक बार पढ़ लीजिए, आपको डेफिनेटली चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। क्योंकि इलेक्शन के क्वेश्चंस में जो ये टाइप है ये थोड़ा सा वन लेवल अप क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, होपफुली क्लियर होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा वो है अस्सी लीटर दूध और पानी के मिश्रण में पंद्रह प्रतिशत पानी है, कितना पानी और मिला दिया जाए जिससे पानी का प्रतिशत बीस हो जाए, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, अस्सी लीटर है, अब अस्सी लीटर में दूध भी है पानी भी है और उसमें पंद्रह परसेंट वाटर है, तो अगर अस्सी लीटर टोटल है तो पंद्रह परसेंट का मतलब है फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी, यानी ट्वेल्व लीटर आपका क्या हो गया, वाटर हो गया, ठीक है। तो एट्टी माइनस टेन हो गया सेवेंटी, यानी सिक्सटी एट लीटर आपका मिल्क हो गया, ठीक हो गया, समझ में आया। अब कितना और पानी मिलाया जाए कि जो आ, देखो अब यहाँ पे एक चीज समझने वाली है, पानी मिलाना है, पानी पहले कितना है, बारह लीटर है, तो हम ये मान के अगर चलें कि जो पानी है वो कितना अब हो गया हमारा, पानी हमने मिला दिया एक्स मिला दिया, तो जो एक्स इंक्रीज हुआ है, भले ही वाटर इंक्रीज हुआ है लेकिन टोटल में भी तो इंक्रीज होगा, टोटल कंटेनर भी तो बढ़ेगा। तो आप क्या करोगे, ये हो गया आपका वाटर, और पानी का प्रतिशत आपको कितना करना है, बीस प्रतिशत करना है, तो नया जो है आपका वो कितना हो गया, एट्टी प्लस एक्स नया हो गया, तो इसका जो ट्वेंटी परसेंट होगा वही नए पानी का अमाउंट होगा, वही नए पानी का अमाउंट होगा। समझ में आया? दोबारा समझिए, इतना पानी हमारे पास ऑलरेडी है, इसमें हमने एक्स लीटर मिला दिया, ठीक है, तो ये किसके बराबर होगा, नए मिश्रण में नए मिश्रण का बीस प्रतिशत के बराबर होगा। तो नया मिश्रण है कितना, एट्टी तो पहले से था, उसमें एक्स जुड़ गया, उसका बीस प्रतिशत हो गया। अब इस बारे पूरी इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है। तो ये हो गया twelve plus x is equal to बीस पंजे सौ हो गया। तो एक काम करिए, फाइव से सीधे सीधे यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये हो जाएगा आपका एट्टी प्लस एक्स, बारह पंजे साठ plus five x is equal to eighty plus x, ठीक हो गया। तो फाइव माइनस एक्स आपका कितना हो जाएगा, अब एक्स को इधर लेके आइए, सिक्सटी को इधर लेके जाइए, तो हो जाएगा five x minus x is equal to eighty minus sixty. तो five x minus x is equal to four x, eighty minus sixty is twenty, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी पाँच, यानी पाँच लीटर पानी हमको मिलाना पड़ेगा। देखो आज वाली क्लास थोड़ा सा मैं स्पीडली पढ़ा रहा हूँ, हो सकता है आपको किसी को दिक्कत हो रही हो तो आप उसको स्लो करके पढ़ सकते हो, अदरवाइज जो लोग बहुत पहले से क्लासेस को पढ़ रहे हैं उनको प्रॉब्लम नहीं आएगी। कभी कभी थोड़ा सा टाइम की कमी हो जाती है, इसी वजह से थोड़ा सा स्पीडली क्लास लेनी पड़ती है। तो आज उनमें से एक दिन है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तो अगला जो क्वेश्चन हमारा है, एक पंखे को चार सौ बहत्तर रुपये में बेचने पर क्रय मूल्य का एक बट्टे बारह भाग लाभ के रूप में प्राप्त हुआ, उस पंखे पर प्रतिशत लाभ क्या था? अब देखो, अब ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, विक्रय मूल्य दिया हुआ है, इसका कोई यूज नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पे कंफ्यूज किया गया है। हालांकि इसका यूज करके भी आप आंसर को निकाल सकते हैं। आप क्या करोगे, क्रय मूल्य को एक्स मानोगे या तो हंड्रेड परसेंट मान लोगे, ऐसा कुछ करोगे, कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो लाभ और हानि होती है वो हमेशा क्रय मूल्य पे ही होती है। आपको क्या बोला कि क्रय मूल्य का एक बट्टे बारह जो है लाभ है, तो एक बट्टे बारह लाभ हो गया। फ्रैक्शन फॉर्म है, फ्रैक्शन को Percentage में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, हमारा आंसर आ गया हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व, यानी दो से काटेंगे तो पचास बट्टे छः, फिर दो से काटेंगे तो पच्चीस बट्टा तीन, है ना, यानी six one by four percent answer, यानी ऑप्शन नंबर डी। हालांकि इस क्वेश्चन को एक्स को, सीपी को एक्स मान के या सीपी को हंड्रेड मान के भी किया जा सकता था। तो आज की क्लास सुपर फास्ट क्लास थी, तो अगर किसी को प्रॉब्लम हुई है तो उसके लिए रियली सॉरी, कोई बात नहीं, कभी-कभी हो जाता है। तो होप कल से जो है क्लासेस बिल्कुल नॉर्मली आपकी फिर से चलेंगी। तो अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। होपफुली आपको क्लास अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching, bye bye and take care.